दोस्तों, हम लोगों ने लास्ट लेसन में balance sheet का Assumption Model बनाया था। अभी हम इस लेसन में वही कंटिन्यू करते हैं और हम लोगों ने कुछ नंबर्स अज्यूम किए थे, वही नंबर के ऊपर बात करते हैं। पहले हम कुछ जगह पे मिस्टेक्स की थी, वो हम लोग पहले सुधार लेते हैं। इधर आप देख सकते हैं डिप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन का जो रेफरेंस नंबर था वो निकल गया था, वो हमें अभी लेना ज़रूरी है। इसके लिए is equal to depreciation and amortisation expense, वही कॉपी करना है, वापस वही कॉपी करना है और पेस्ट करना है। पेस्ट कर सकते हैं या कंट्रोल आर कर सकते हैं। अभी उसके बाद इधर दो जगह पे हम लोगों ने फाइनेंस कॉस्ट की जगह पे एक्सपेंसेस लिखा है, तो फाइनेंस कॉस्ट कर देते हैं और इधर depreciation and amortisation D N A लिख देते हैं। ठीक है, तो ये दो जगह पे जो टेक्स्ट चेंज करना था वो हम लोगों ने कर दिया है। अभी उसके बाद इधर आ जाते हैं। अभी आप देख सकते हैं हम लोगों ने minus two point nine four percent से अज्यूम किए थे कि tata motors के नंबर्स रह सकते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी जो टाइम है वो क्रिटिकल है, यानी कि बिजनेसेस अपना प्रोडक्ट सेल नहीं कर पा रहे हैं। अभी ये ऑटोमोबाइल सेक्टर को सब लोगों को ही प्रॉब्लम हो रहा है, लेकिन वही चीज़ें लाइफ टाइम कंटिन्यू नहीं रहेगी। ये एक साल या डेढ़ साल तक हम लोग देख सकते हैं इसको। तो यही नंबर जो है हमारे minus two point minus two point nine four percent, ये हम लोगों को चेंज करने होंगे 2022, 2023, 2024 और 2025 के लिए। अभी इन नंबर्स को चेंज करने के पहले आपको ध्यान में रखना है पास्ट में कंपनी कैसे परफॉर्म कर रही थी। अगर उसी बेस पे आप नंबर्स चेंज करते हो तो ठीक है। अगर आपका अजम्पशन बहुत ज़्यादा हो जाता है या बहुत कम हो जाता है तो आपका जो पूरा मॉडल है तो आपका जो पूरा मॉडल है वो गलत हो जाएगा। इसके लिए हमें अभी ये नंबर्स के ऊपर बात करनी है। अभी हम लोग क्या करेंगे, सिर्फ tata motors के नंबर्स के ऊपर काम करने वाले हैं। एक बार tata motors का फाइनेंशियल मॉडल हो गया, उसके बाद हम लोग कुछ और कंपनीज का फाइनेंशियल मॉडल बनाएंगे और एक बार सबको मिला के एक वैल्यूएशन के ऊपर बात करेंगे कि कभी भी हम लोग Assumption Model में जब हमारे नंबर्स लेते हैं तो वो नंबर्स कौन से बेसिस पे होने ज़रूरी है, उसके ऊपर बात करेंगे। कैसे बिजनेसेस के साइकिल रहते हैं, कैसे हम लोगों को वो नंबर्स अज्यूम करने रहते हैं, क्या हो सकती है फ्यूचर की इंडस्ट्री, वो सब हम लोग बाद में बात करने वाले हैं। अभी आपको वो सारी चीज़ें बता के आपको समझ में नहीं आएगा, आपको प्रैक्टिकली काम करना होगा वो सारी चीज़ों के ऊपर। इसके लिए अभी हम सिर्फ tata motors के Assumption Numbers जो है वो चेंज कर लेते हैं।
तो अभी हम लोग क्या करते हैं, tata motors के Annual Report के ऊपर जाते हैं। तो हम लोग जो रिपोर्ट देख रहे हैं वो है 2019 का। तो 2018 और 19 के हम लोग नंबर्स देख रहे हैं। इससे पहले के नंबर्स हमारे पास है 2017 और 18 के। आप देख सकते हैं कंपनी कैसे बिजनेस कर रही है। इंडिया में कितना बिजनेस है, 68,000 करोड़ का। चाइना में बिजनेस है 30,000 करोड़ का। यूके में उनका बिजनेस है 49,000 करोड़ का। तो ये सब बिजनेस मिला के थ्री लाख वन थाउजेंड करोड़ का बिजनेस है टोटल। चाइना का अगर आप बिजनेस देखोगे तो 14.6% से कम होके 10.1% हुआ है, यानी कि चाइना में उनका बिजनेस कम होते जा रहा है। तो वैसे ही बाकी की जगह पे हम लोग अगर देखते हैं तो आप देखो इंडिया में जो बिजनेस है उनका बढ़ रहा है 20% से 22%। इवन आप अगर ये नंबर्स को नहीं देखेंगे और उनके इंडिविजुअल नंबर देखेंगे, जैसे ये five thousand eight hundred sixty five nine crore है, तो इसको मैं अगर कॉपी करता हूँ हमारे मॉडल में, हम लोग साइड में आते हैं, तो आप देख सकते हैं उस साल में कम्प्लीटली 16% से ग्रो हुई है इंडियन मार्केट में tata motors कंपनी। तो आप सोचो कि ये जो 68,000 का करोड़ का रेवेन्यू है वो आगे जाकर और बढ़ सकता है। और बाकी की जगह पे आप देख सकते हैं, जैसे इधर 50,000 करोड़ का रेवेन्यू अचीव कर रही थी, यूके में उनका रेवेन्यू थोड़ा कम आया, लेकिन उधर 44,000 की जगह पे यूनाइटेड स्टेट में 52,000 करोड़, 46 की जगह पे 49,000 करोड़, 49 की जगह पे 52,000 करोड़। तो अच्छी तरह कंपनी ग्रो कर रही है। अगर हम लोग इस बिजनेस को अगर माइनस कर देते हैं, समझो 30,000 करोड़ का बिजनेस है, वो अगर माइनस भी हो जाता है तो भी बाकी की कंट्रीज जो है और बाकी की जगह पे जिधर बिजनेस उनका चल रहा है वो और बढ़ सकता है। जब हम क्वालिटेटिव एनालिसिस के बेसिस पे Industry Analysis देखेंगे और बाद में हम लोग उसके बाद economy Analysis देखेंगे तो आपको ये सारे नंबर्स समझ में आने चालू हो जाएंगे। अभी हम लोग क्या करते हैं, सिर्फ नंबर्स डाल के लेते हैं। तो tata motors में वापस आएंगे। अगर उनका प्रीवियस ग्रोथ देखे, जैसे कि 9.2%, 2.5%, अभी ये कोरोना के टाइम का जो बिजनेस ग्रोथ है वो कम हुआ है, उसके साथ साथ पिछले कुछ क्वार्टर्स कोरोना से पहले भी कंपनी अच्छी तरह ग्रो नहीं कर पा रही है। समझो 2021 में वही ग्रोथ दिखाई जो ये माइनस एवरेज ग्रोथ है, उसके बाद क्या कंपनी ग्रोथ दिखा सकती है वो हम कुछ नंबर्स अज्यूम करेंगे। अभी ये नंबर्स अज्यूम करने के लिए हम लोग प्रीवियस डेटा यूज़ कर रहे हैं। जैसे कि मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ इधर 5% का ग्रोथ रेट, उसके बाद 8% का ग्रोथ रेट, और उसके बाद 9% का ग्रोथ रेट, और उसके बाद 10% का ग्रोथ रेट। अभी ये जो नंबर है three lakh forty four thousand crore का, अभी आप सोचो is equal to three lakh forty four thousand तो अराउंड हम लोग हाईएस्ट नंबर जो कंसिडर कर रहे हैं वो 14% ग्रोथ कंसिडर कर रहे हैं, एवरेज ग्रोथ इन सारे ईयर्स में। अगर 5 साल कंपनी काम करती है तो वो कितना ग्रोथ ओवरऑल दिखा सकती है, वो हम लोग सोच रहे हैं 14%। अभी कंपनी अच्छी तरह परफॉर्म तो करती आई है हमेशा। आप देख सकते हैं जो two lakh seventy three thousand का रेवेन्यू था, उसके बाद company three lakh one thousand crore तक आ चुकी थी। उसके बाद सडनली उन्होंने 40,000 करोड़ का लॉस किया है बिजनेस में। उसके बाद अभी हम लोग two lakh fifty three thousand तक देख रहे हैं, लेकिन उसके बाद कंपनी कम बैक कर सकती है। उस अजम्पशन के बेसिस पे हम लोग ये नंबर्स इंसर्ट कर रहे हैं। लेकिन अभी क्या होता है, लेकिन अभी क्या होता है कि जो एनालिस्ट होते हैं, हर एनालिस्ट अपनी अपनी तरफ से अलग-अलग ग्रोथ अज्यूम करता है। तो आप अगर अजम्पशन गलत करोगे तो आपका पूरा फाइनेंशियल मॉडल गलत हो सकता है। लेकिन हम लोगों को कुछ तो अजम्पशन, अजम्पशन करना है जो प्रीवियस नंबर्स को देख के हम लोग अज्यूम कर सकते हैं। तो उसी बेसिस पे हम लोग सोच रहे हैं कि ये company 5%, 8%, 9%, 10% से ग्रो कर सकती है। उसके बाद अदर इनकम, अदर इनकम 72% से ग्रो करना पॉसिबल नहीं है। अब देखो 885 करोड़ से 3000 करोड़ तक कंपनी का अदर इनकम आ रहा है। अभी ये अदर इनकम भी आपको Annual Report में चेक करना होता है कि कौन से बेसिस पे हम लोग इस नंबर को अज्यूम कर रहे हैं कि फ्यूचर में जाकर ये ग्रोथ वही रह सकती है। वो हम लोग बाद में Annual Report के टाइम पे देखने वाले हैं। अभी हम लोग सिर्फ फाइनेंशियल मॉडल कंप्लीट करना है, इसके लिए ये नंबर्स एडिट कर रहे हैं। तो इसमें हम लोग ग्रोथ एक्सपेक्ट करते हैं 5% की। तो हम लोग इधर क्या अज्यूम कर रहे हैं कि अराउंड 5% के ग्रोथ रेट के हिसाब से 3795 करोड़ तक 2025 तक हमें tata motors का अदर इनकम दिख सकता है। इसके बाद अभी हम लोग इधर देख रहे हैं 91% का एक्सपेंस दिख रहा है। कंपनी प्रीवियसली 86% तक एक्सपेंस करती थी, उसके बाद 89, 88 इधर उन्होंने इम्प्रूव किया था 2018 में। 2019 में वापस उन्होंने 91.8% तक एक्सपेंसेस किया है और उसके बाद 93% जो अभी क्रिटिकल टाइम में है। उसके बाद हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कंपनी कुछ अच्छे स्टेप्स ले सकती है। तो हम लोग अगर यही एक्सपेंसेस कंटिन्यू रखते हैं तो इन 4 इयर्स में क्या एक्सपेंस हो सकता है वो हम लोग एक Assumption Numbers डाल देते हैं। इधर आपका 89% हम लोग करेंगे और उसके बाद लास्ट 2 इयर्स के लिए 87% कर देते हैं। यानी कि हम लोग ये सोच रहे हैं कि लास्ट फाइव, नेक्स्ट 5 इयर्स तक जो 5 इयर्स के पहले के नंबर्स थे वो आ सकते हैं एज अ एक्सपेंस करके।
फाइनेंस कॉस्ट वही रखेंगे क्योंकि फाइनेंस कॉस्ट मोस्टली चेंज नहीं होती है। अगर वो चेंज होगी और कम होगी तो बहुत अच्छी है कंपनी के लिए। उसके बाद डेप्रिसिएशन भी हम लोग थर्टीन परसेंट नहीं पकड़ेंगे, फोर्टीन पॉइंट थर्टी टू परसेंट ही पकड़ेंगे कि इतना डेप्रिशिएट करेंगे असेट। उसके बाद ट्रेड रिसीवेबल डेज हम लोग चेंज नहीं करेंगे, ट्रेड पेएबल्स डेज भी हम लोग चेंज नहीं करेंगे, इन्वेंट्रीज भी हम लोग चेंज नहीं करेंगे। जो नंबर्स हम लोगों को दिख रहे हैं वही नंबर्स रखेंगे। करंट असेट भी हम लोग चेंज नहीं करेंगे, जो हमारे वेटेड एवरेज के हिसाब से आए हैं वही रखने वाले हैं। अभी फिक्स असेट के ऊपर बात करते हैं। फिक्स असेट तभी बढ़ सकता है जब कंपनी को नए प्रोडक्शन फैसिलिटी डालनी है और, और एक्सपांशन करना है। अभी के कंडीशन में कंपनी के जो नंबर्स है रेवेन्यू के, आप इधर देख सकते हैं, वो चेंज होते नहीं दिख रहे, वो कम होते हुए दिख रहे हैं। यानी कि अगर यही कैपेसिटी अचीव करनी है कंपनी को तो कंपनी को ज़्यादा असेट्स में इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं दिखती है। अगर कंपनी ने नए कुछ प्लान्स एग्जीक्यूट करने का सोचा तो वो लोग असेट्स में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। अगर वो असेट्स में इन्वेस्टमेंट करते हैं उनका जो कैपिटल एक्सपेंडिचर है वो बहुत ज़्यादा हमें दिख सकता है। इसके लिए हम लोग क्या करेंगे, ये नंबर्स हम लोग वन परसेंट तक लेके आते हैं। तो अभी हम लोग ऐसा सोच रहे हैं कि अभी के कंडीशन के हिसाब से कंपनी और एक्सपांड नहीं करना चाहेगी, फिक्स असेट में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहेगी, उससे बेटर जो ऑलरेडी उनके पास असेट्स है वही यूज़ करेगी। अगर वन परसेंट के हिसाब से भी हम लोग अगर सोचते हैं तो भी जो डिप्रिसिएशन अमाउंट रहेगी उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, यानी कि जो असेट डिप्रिशिएट हुए हैं उसमें कंपनी इन्वेस्टमेंट कर सकती है। उसके बाद ये उनका कैपेक्स, ये उनका कैपिटल एक्सपेंडिचर रहेगा एवरेज, जो पहले के ईयर्स के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट सेम दिखेगा। यानी कि अगर आप इसका एवरेज निकालोगे अराउंड ट्वेंटी एट थाउजेंड करोड़ तक आ रहा था, वही अराउंड ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक आ रहा है, twenty five, twenty five, twenty five almost same आ रहा है, क्योंकि हम लोगों ने फिक्स असेट में कुछ भी परसेंटेज नहीं पकड़े हैं। अगर यही पे हम लोग टू परसेंट कर देते हैं तो ये नंबर्स चेंज होते हुए दिखेंगे आपको। आप ये मॉडल को फॉलो नहीं करना है आपको। जब हम इस कंप्लीट मॉडल को बनाएंगे उसके बाद बाकी के कंपनीज है उनके कॉम्पिटिटर जैसे मारुति सुजुकी है, महिंद्रा एंड महिंद्रा है, उनके जब हम फाइनेंशियल मॉडल बनाएंगे उसके बाद वापस आके आपको ये सारे नंबर्स देखने हैं और उसके बाद आपको ये सारे नंबर्स चेंज करने हैं कि ओवरऑल इंडस्ट्री कैसे ग्रो करने वाली है, उसके हिसाब से कंपनीज को क्या कैपिटल में एक्सपेंडिचर करना पड़ सकता है, उसके बेसिस पे हमें इधर नंबर्स चेंज करने होंगे। उसके बाद इन नंबर्स के ऊपर हम लोग कुछ चेंजेस नहीं करने वाले हैं। इवन हम लोग करंट लायबिलिटीज़ भी वही रखने वाले हैं। इवन हम लोग नॉन करंट लायबिलिटीज़ के ऊपर, इवन हम लोग नॉन करंट लायबिलिटीज़ के नंबर्स भी चेंज नहीं करने वाले हैं। और ये जीरो परसेंट ही हम लोगों ने लास्ट टाइम ही किए थे। तो ओवरऑल हम लोगों ने अभी सिर्फ तीन चार जगह पे ही चेंजेस किए हैं, जैसे कि फिक्स असेट में चेंजेस किए हैं, उसके बाद फाइनेंस कॉस्ट जो था लास्ट ईयर का वही रखा है, उसके बाद एक्सपेंसेस में हम लोग सोच रहे हैं कि फ्यूचर में कंपनी अच्छी तरह परफॉर्म कर सकती है। तो अभी हम नेक्स्ट लेसन में मिलते हैं।